त्यागी सर, मैं ये जानना चाहती हूं आपसे कि OBC क्षेत्रीय पार्टियों का ही वोटबैंक रहा हमेशा, लेकिन 14 में 19 में स्थितियां बदली और bjp के पास जो 44% OBC गया वो क्षेत्रीय पार्टियों का छिटका, congress का कुछ नहीं गया। congress का 14 में भी 15% था, 19 में भी 15% था। तो ये लॉस आपका है क्या? आप अपनी जमीन इंटैक्ट नहीं कर पाए और अब भी क्या bjp की सोशल इंजीनियरिंग आपके OBC वेलफेयर सोशल जस्टिस पर भारी दिख रही है?
गरिमा जी, <clears throat> हमारे मिशन का एक बड़ा फर्ज तो पूरा हो गया। अब से 30-35 साल पहले जब हमारे जैसे लोग टेलीविजन पर बैठ करके या किसी मंच से इन वर्गों की जातिगत जनगणना की, सम, उनके प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन की मांग करते थे तो हम जातिवादी कहे जाते थे। अग्रवाल जी, अभय दुबे जी आज जिस भाषा का इस्तेमाल करते हैं मैं उसका स्वागत करता हूं। ये भाषा 30 साल पहले, 40 साल पहले गोपाल जी नहीं थी। आप जिक्र कर रहे थे, मैं थोड़ा सा आपको अतीत में ले जाता हूं। मैं पटना में बैठा हुआ हूं। <clears throat> 1978 में जनता पार्टी की सरकार थी जिसमें आपकी मातृ पार्टी जनसंघ भी हिस्सा थी। मुंगेरी लाल कमीशन की रिपोर्ट धूल छाक रही थी। हमारे नेता कर्पूरी ठाकुर ने उसको इंप्लीमेंट किया और आपकी पार्टी ने विद इन पार्टी कर्पूरी ठाकुर जी को हटा दिया। ये हिस्टोरिकल फैक्ट है, आप करेक्ट कर लीजिएगा। नंबर एक। नंबर दो, मंडल कमीशन 7 अगस्त 1990 को इंप्लीमेंट हुआ, लगाया वीपी सिंह ने। क्योंकि मैं भी उस सदन में था और अभय दुबे जी माफी चाहूंगा आपसे भी, राजीव गांधी जी भी और आडवाणी जी भी दोनों मंडल कमीशन के खिलाफ बोले और दोनों ने मिलकर के वीपी सिंह की सरकार गिराई।
विरोध में थे। हम्म।
तभी सरकार गिरी वीपी सिंह जी की, जब दोनों मिले। खैर, rahul gandhi जी ने उस हिस्टोरिकल चीज को करेक्ट किया और मुझे प्रसन्नता है कि आज सारे देश में वो जातिगत जनगणना की मांग करते हैं। लेकिन गरिमा जी, ये यहीं तक नहीं रुकता है और किसी को सिंबॉलिक एक मुख्यमंत्री बनाने से ना बनाने से कुछ नहीं होता है। आपने कल्याण सिंह जी को बनाया था, आपने बाबूलाल गौड़ को बनाया था, तो तो सशक्तिकरण नहीं हुआ था।
हम्म, उमा भारती को भी बनाया।
अब जब बिहार से ये तीर चला है हाँ उमा भारती जी को भी और भी कई लोग हैं।
हम्म।
नीतीश कुमार की पार्टी का चुनाव चिन्ह भी तीर है और ये तीर चल निकला। और ये तीर कहाँ तक चला है, ये आपकी पार्टी पे भी लग गया। आप तो जातिवादी कहते थे, कोई गरीब की कोई जाति नहीं होती, गरीब की भी जाति होती है, गरीब की ही जाति होती है। और जो कहता है कि जात पात मत फैलाओ, उससे बड़ा caste.
लेकिन केसी त्यागी जी, आप मुझे, आप एक गठबंधन का हिस्सा है इस समय congress के साथ, JDU भी और आप भी। congress मेजॉरिटी इन तीन Hindi पट्टी के राज्यों में लड़ रही थी, ओपीएस का मुद्दा था, OBC का मुद्दा था। क्या congress की हार ने वाकई एक बार फिर से इंट्रोस्पेक्ट करने का मौका दिया है क्या कि उधर तो बड़ी सोशल इंजीनियरिंग है, एससी है, OBC है, आदिवासी है, अगड़े हैं, सब है, आप OBC का कार्ड लेकर क्या 2024 में लड़ाई लड़ पाएँगे?
देखिए, एक तो गरिमा जी, मैं congress नहीं, मुझे नहीं, एक तो गरिमा जी मुझे आपके इस शब्द पर ऐतराज है कि congress जो है सिरे से खारिज कर दी। एक परसेंट, पॉइंट फाइव परसेंट वोट कम है bjp से congress की, एक तो खारिज नहीं हुई। और अभय दुबे जी को बहुत स्नेह के साथ मैं कहना चाहता हूं कि काश इंडिया के बैनर के नीचे ये चुनाव हुए होते,
हम्म
मैं बहुत जिम्मेदारी से कहता हूं कि हम चुनाव नहीं हारते। नीतीश कुमार आते, मुलायम सिंह यादव आते, ममता बनर्जी आती, लालू यादव आते, और लोग आते, तो जो आपका जन आधार है वो खिलता, उनके चेहरे खिलते। इनके इन, इनको देख देख करके जो सतरंगी था हमारा वो एक रंगी रह गया। तो मैं एक तो खारिज नहीं हुई है congress, ये री एमर्ज होगी।
आप
और दूसरा ये, इसका लोकसभा पे एक सेकंड, इसका लोकसभा चुनाव पे कोई फर्क नहीं पड़ता। पिछली बार इसकी सरकार थी गहलोत की, सारी की सारी सीटें bjp की थी। वहां पर कमलनाथ की सरकार थी, एक को छोड़ के सारी की सारी सीटें bjp की थी। वहां पे congress की सरकार थी बघेल साहब की, वहां दो छोड़ के सारी की सारी सीटें bjp की थी। एक तो इसको लोकसभा चुनाव से मत जोड़िए।
नहीं, लेकिन केसी त्यागी जी, एक सवाल, आप बड़े गंभीर और बड़े अनुभव अनुभवी व्यक्ति हैं, तो मुझे ये बताइए कि वो जो 44% का वोट शेयर 2019 में bjp के साथ चला गया, बावन परसेंट का 44% bjp के साथ, जिसने बड़ी भूमिका निभाई जीत में, वो 44% आपके पास आएगा तो किस बिना पर आएगा, किस वादे पर आएगा?
हाँ, जो आपने पहला सवाल किया है ये मैं उसी पर, प्लीज प्लीज प्लीज, 2019 में गरिमा जी कोई अलायंस नहीं था। अब ये गठबंधन बना है। बिहार में मैं हूं, पटना में, या JDU और गठबंधन बनता भी कब है? हमने अपने 25 साल की दुश्मनी आरजेडी से खत्म करी, हमने 50 साल की दुश्मनी अपनी congress से खत्म करी, हमने सीपीआई, सीपीएम, सीपीआई एमएल लिए। आज नीतीश कुमार के नेतृत्व में हम सरकार भी ठीक चल रही है, गठबंधन भी चल रहा और गठबंधन को चुनौती, आप जो कह रहे हैं रीजनल पार्टी, रीजनल पार्टी congress के साथ जब मिल जाती है तो परफेक्ट हो जाता है। बिहार में, झारखंड में, आप देखिएगा तमिलनाडु में लेड बाई स्टालिन, आप देखिएगा ममता दीदी का, आप देखिएगा कल महाराष्ट्र का शरद पवार के नेतृत्व में, पिछली बार भी एक एक मराठा ने वोट किया है। इसलिए जहां से हम चले थे और जो हम कहते थे, आज सारी पार्टी और खासतौर से bjp उसी पर जात पात मत करो, जात पात मत करो। सबसे बड़ा कास्टिस्ट इस देश में वो आदमी है जो कहता है जात पात मत करो। आप पैदा कहाँ हुए थे, आपका नामकरण कैसे हुए थे, आपके संस्कार कैसे थे, आपकी शादी कहाँ हुई थी, आपकी रिश्तेदारियां कहाँ हैं, ये हिपोक्रेसी से क्या फायदा। हम तो कह रहे हैं कि जात के आधार पर, और आप बावन परसेंट कह रही हैं, हम तो बिहार में छियासठ परसेंट हैं।
हम्म,
और आपने जो बात कही है गरिमा जी, अब से तीस चालीस साल पहले मैं चौधरी चरण सिंह जी के, है जी, एक सेकंड, पैंतीस चालीस साल पहले मैं चरण, चरण सिंह जी के साथ था मैं, उन्होंने किताब लिखी थी जातिवादी कौन, उनको भी जातिवादी कहते थे, यानी कि जो स्थापित नॉर्म्स ऑफ द सोसाइटी हैं उससे अलग हटके सोचोगे और प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन मांगोगे, आप जातिवादी हैं।
तिरसठ हो गए अब तो, तिरसठ हो गए बिहार में तो।
और जिन्होंने कुंडली मारी है तीन हजार साल से, उससे चिपके बैठे हैं, किसी को कुछ देना नहीं है, अन्यायी है, सामाजिक विषमता के प्रतीक है, वो जेंटलमैन है। ये परिभाषा भी लोगों ने गढ़ ली। लिहाजा 2024 के चुनाव में सामाजिक न्याय, गैर बराबरी के विरुद्ध चुनाव भी होगा और युद्ध भी होगा, और उन ताकतों की जीत होगी जो न्याय के साथ खड़े होंगे।
चुनाव और युद्ध दोनों होंगे। ठीक है केसी त्यागी जी, राज्य।